हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए आज का सेशन देखते हैं जो कि है हमारा क्लास नंबर सेवन। ये क्लास नंबर सेवन है आपका, जहां हम random GK covering all the topics जो है जितने ज़्यादा हो सके, science, constitution, economics, physics, chemistry, biology, zoology, history, है ना, सभी को लगभग लगभग कवर किया जाता है। इसके पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे। West Bengal public service commission की फूड एसआई की क्लासेस हो रही है, जहां पे आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम में क्लासेस मिलती है केवल और केवल KAABIL ACADEMY के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो यहाँ पे आज हम लोग देखते हैं कि कौन से बेहतरीन पच्चीस सवाल हम लोग करने जा रहे हैं, और सवालों को जब आप सुने तो प्लीज कॉपी कलम लेके बैठे या मन में भी आप इन सवालों का जवाब दें और देखें कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी है एग्जाम से पहले, क्योंकि I think पंद्रह या सोलह या चौदह मार्च को जो परीक्षा का टेंटेटिव डेट दिया हुआ है, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं आज का सवाल। Where is the headquarter of UN? United Nation की हेडक्वार्टर कहां पे स्थित है? काफी रैपिड फायर राउंड है, इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होगी, जितना हो सके आप सवालों का जवाब दें। यूएन का हेडक्वार्टर कहां पे है? अब बताएं, यूएन का जो हेडक्वार्टर है कहां है? इसका आंसर ऑलरेडी आ चुका है। इसका आंसर क्या होगा आपका? Let me choose a pen. तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? न्यूयॉर्क, यानी कि यूनाइटेड नेशंस का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है आपका? न्यूयॉर्क में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बहुत ही शानदार सवाल है आपके एग्जाम्स। फूड एसआई के अगर हम लेवल को देखें, दो हज़ार उन्नीस के मैंने पैटर्न देखा, जिस तरह के सवाल पूछे जाते हैं, बहुत हाई फाई चीजें नहीं पूछी जाती, बहुत ही बेसिक से सवाल पूछे जाते हैं और मैं उन्हीं सवालों को कवर कर रहा हूं यहाँ पे। Part twenty of Indian constitution is related with, अभी हमने, अगर आपने मेरी आ, वीडियो नंबर फाइव देखी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, जहां मैंने चालीस शानदार सवाल मैंने करवाए थे और बहुत सारे नोट्स मैंने दिए थे जो दो सौ सवालों से भी अधिक सवालों को कवर करता है। वहां मैंने सारे पार्ट्स के बारे में पढ़ाए थे, भारत जितने भी भाग हैं, चैप्टर है। पार्ट ट्वेंटी मैंने पढ़ाया था। पार्ट ट्वेंटी में मैंने पढ़ाया था, वहां मैंने आर्टिकल नंबर थ्री सिक्सटी एट की बात की थी, वो किससे डील करता है, सवाल ये है। Amendment of the constitution, emergency provisions, miscellaneous, official language. अगर आपने वीडियो नंबर फाइव देखी है तो संविधान के ढेर सारे सवालों का जवाब मैंने वहां दे दिया है। एक ही वीडियो काफी है आपके एग्जाम्स के लिए। फिर भी रैंडम जीके में संविधान से भी सवाल होंगे, भारतीय इतिहास से भी होंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था से होंगे, physics, chemistry, biology, zoology, botany से भी होंगे, है ना। देखिए तो क्या होगा जी, इसका सही जवाब होगा संविधान का जो संशोधन होता है, जो अमेंडेबिलिटी होती है, वो पार्ट बीस में आर्टिकल नंबर थ्री सिक्सटी एट में इसको डील किया जाता है। ईवीएम जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है was used for the first time in which, क्योंकि अभी सामने इलेक्शन है तो इससे जुड़े हुए भी सवाल आपके आ सकते हैं। तो कह रहा है कि फर्स्ट टाइम सबसे पहले वो कौन सा राज्य था जहां पहली बार इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल करके इलेक्शन करवाया गया था? बिहार, केरला, गुजरात या फिर उत्तर प्रदेश। किस कौन सा राज्य है जहां पे ईवीएम मशीन को सबसे पहली बार इस्तेमाल किया, जिससे बहुत सारे सवाल उठते हैं कि वोट किसी और को दो, वोट किसी और का निकलता है। कई सारे मुद्दे हैं, बैलेट पेपर की अपनी आ, कुछ आ, खासियत है, कुछ खामियां हैं। उसी तरह ईवीएम की एक मशीन है, कुछ जो मशीन तो मशीन ही है, तो इसकी भी कुछ खूबसूरती है, इसकी भी कुछ खामियां है ही। खैर जो भी हो, वो अब ये विषय जो है चर्चा का विषय है। सही आंसर क्या होगा? केरला वो पहला राज्य था जहां पे ईवीएम का पहली बार इस्तेमाल किया गया था। Who among the following will be the new CEO, Chief Executive Officer of Tata Consultancy Service? कह रहा है कि इनमें से कौन अभी टीसीएस का नया आ, क्या सीईओ है, बताइए। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है। के कार्तिवसन, हाइन आ, क्या है ये शुमाचर, के सत्यनारायण एंड राजू, एम वी सुचिंद्रा कुमार। तो नया अभी कौन है? सही आंसर क्या होगा आपका? के कृतिवसन। कौन है? के कृतिवसन, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, जिसके द्वारा बहुत सारे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अलग अलग परीक्षाओं के लिए अरेंज होते हैं, आपको पता होगा, ठीक है। मिस वर्ल्ड 2023 कहाँ हुआ? मिस वर्ल्ड 2023 कहाँ हुआ? कश्मीर, जम्मू, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश। करंट अफेयर से बहुत ही शानदार स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल। बताइए 2023 का मिस वर्ल्ड कहाँ पे हुआ है? सही आंसर क्या होगा आपका? कश्मीर। सही आंसर क्या होगा आपका? कश्मीर। ओके, अगला सवाल क्या है? Human development report is publish by, तो मानव विकास जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा पब्लिश होता है? W B, I M F, U N D P या फिर डब्ल्यू ई एफ। किसके द्वारा जो है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है वो पब्लिश किया जाता है? किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? इसका सही आंसर होगा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जो है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट पब्लिश किया जाता है। The origins of the Olympics are related to, यानी कि ओलंपिक का जो उत्पत्ति हुई है वो किससे संबंधित है, यानी कहाँ से हुई है? ग्रीक, अमेरिकन, इंडी या फिर श्रीलंका। क्या होगा सही जवाब? ये होगा ग्रीक। ओलंपिक की जो ओरिजिन है वो कहाँ से है? ग्रीक से है। In which year was the Pitt's India Act pass? तो ये देखिए जो भारतीय इतिहास है वहां से ये सवाल लिए, जब अंग्रेजों का शासन था हमारे देश में। पिट्स इंडिया एक्ट जो है कब पास हुआ? सत्रह सौ तिहत्तर, चौरासी, अठारह सौ पैंतीस या फिर सत्रह सौ तिरानवे। सवाल बहुत अच्छा है, सीधा स्पष्ट सवाल है, जवाब देने की कोशिश करें इसका। सही आंसर क्या होगा आपका? 1784 में पिट्स इंडिया एक्ट को पास किया गया था। Who was behind publishing the first newspaper in India? Bharat में सबसे पहला अखबार, ठीक है, कौन था जिसने पहला अखबार जो है आपका पब्लिश किया था? Dinabandhu Mitra, James Augustus Hicky, हेमचंद्र हेम चंद्रकार या हरिश्चंद्र मुखर्जी। तो कौन थे पहले न्यूज़पेपर को पब्लिश करने के पीछे किसका योगदान था? के सवाल को घुमा के ऐसे ही पूछा जा रहा है। सही आंसर क्या होगा आपका? James Augustus Hicky. Who among the following signed the Poona Pact with Mahatma Gandhi? Poona में जो संधि हुई थी, ठीक है, महात्मा गांधी के साथ किसने साइन किया था? अली ब्रदर्स, चितरंजन दास, ज्योतिबा फुले या फिर भीमराव अंबेडकर? जवाब दे, कोशिश करें इस सवाल का जवाब देने का, ठीक है। पूना पैक्ट, पूना पैक्ट जो है जो महात्मा गांधी के साथ हुआ था, ये किसने साइन किया था? ठीक है, पूना पैक्ट अब जानते हैं 1932 की हम बात कर रहे हैं। एक नेगोशिएटेड सेटलमेंट था महात्मा गांधी और आ, किसके बीच, तो आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पे जो डिप्रेस्ड क्लासेस होते हैं, जिसे हम लोग आज हम लोग शेड्यूल कास्टेस कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, शेड्यूल कास्टेस कहते हैं। डिप्रेस्ड क्लासेस भी अब अपने आप को रिप्रेजेंटेशन भेज सकते हैं, अपना प्रतिनिधित्व भेज सकते हैं। 1932 को ये हुआ था, एक पॉलिटिकल नेगोशिएशन था, ये हुआ था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, वही तो डिप्रेस्ड क्लासेस को रिप्रेजेंट करते थे। Which is the highest military award in Indian defence? तो भारतीय सेना में, सेना की सेवा में सबसे बड़ा जो सेना का जो अवार्ड मिलता है, सबसे महान जो हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड है वो कौन सा है? परमवीर चक्र, अशोक अशोक चक्र अवार्ड, महावीर चक्र या सर्वोत्तम युद्ध सेवा मेडल, कौन सा अवार्ड है जो सबसे, बहुत आसान है सवाल, परमवीर चक्र जो है सबसे हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड है इंडियन डिफेंस सर्विसेज में। In West Bengal Raas Yatra is celebrated on the full moon day. तो जब पूर्णिमा का चांद जब निकलता है, जब पूरा चांद निकलता है, पूर्णिमा की चांद निकलता है, तो पश्चिम बंगाल में रथ यात्रा मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है, कब मने कब मनाया जाता है? कार्तिक मंथ में, बैसाख मंथ में, श्रावण मंथ में, माघ मंथ में। और जो रथ यात्रा है हमारे यहाँ से लगभग 60 से 70 किलोमीटर दूर जो कुछ बिहार है, यहाँ पे रथ यात्रा निकाली जाती है। रास मेला यहाँ पे मनाया जाता है कि यहाँ पे मनाया जाता है भगवान श्री कृष्ण ने इसी दिन जो है गोपियों के साथ जो रास लीला है, जो एक बहुत ही भव्य जो एक कहते हैं नृत्य है, जो आध्यात्मिक एक समागम है, आध्यात्मिक समागम जो है वो हुआ था। तो किस महीने होता है? ठीक है, तो पूर्णिमा को होता है, कार्तिक के महीने में होता है हर साल। During which festival is Garba perform? तो किस फेस्टिवल के समय गरबा, गरबा एक डांस है गुजरात का, परफॉर्म किया जाता है? पोंगल, नवरात्रि, दिवाली, बिहू। तो नवरात्रि के समय ही जो है गरबा किया जाता है, ठीक है। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो है हुआ था, पहला बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था in which of the following cities, किस शहर में सबसे पहला बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था? नालंदा, गया, वैशाली या फिर राजगृह। सही आंसर क्या होगा इसका? आपका सही आंसर होगा आपका राजगृह।
What is the capital of India's neighbouring country Afghanistan? तो भारत का जो पड़ोसी देश है अफगानिस्तान, इसकी राजधानी क्या है? तो इस तरह के सवाल जो है आपके फूड एसआई के क्वेश्चन नंबर में आएंगे। तो अफगानिस्तान जो भारत का पड़ोसी है, इसका क्या है राजधानी? कांधार, काठमांडू, काबुल, कराची। तो आपको तो पता ही है कि यहाँ से काठमांडू और कराची तो पहले ही निकाल देंगे। आंसर क्या होगा? काबुल। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया था? बहुत सॉलिड सवाल है आपके एग्जाम्स के लिए। विष्णु शर्मा, कालिदासा, चंद्रगुप्ता या फिर चाणक्य ने लिखा था। किसने लिखा था अर्थशास्त्र, किसने रचा था? इसका आंसर क्या होगा? चाणक्य ने। Who was the first deputy prime minister of India? Bharat के पहले उप प्रधानमंत्री, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जो थे वो कौन थे? एल के आडवाणी, मोरारजी देसाई, चरण सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो कौन थे भारत के पहले आ, उप प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर? तो सही आंसर क्या होगा? Sardar Vallabh Bhai Patel. The ozone layer is found in which of the following layers? Bharat के, सॉरी माफ कीजिएगा, वायुमंडल के कौन सी परत है? ट्रोपोस्फीयर है, स्ट्रेटोस्फीयर है, मेसोस्फीयर है, एक्सोस्फीयर है। आखिर वो कौन सी परत है जिसमें ओजोन लेयर मिलता है और जिसके बहुत ही पतला होते जा रहा है due to global warming and global pollution. इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का बहुत बड़ी भूमिका है। इसके ऊपर मैंने WBTET में एनवायरमेंटल साइंस में डिटेल से मैंने इस केमिस्ट्री को बताया है। खैर, तो ओजोन लेयर किस में पाई जाती है? सही आंसर क्या होगा? स्ट्रेटोस्फीयर, जो कि हमारा सबसे नीचे वाला, जो हमारा नजदीक है, जिसे हम सांस लेते हैं, ट्रोपोस्फीयर है। ठीक, इसके ऊपर कौन है? स्ट्रेटोस्फीयर। और स्ट्रेटोस्फीयर में ही एक लेयर है ओजोन, जहाँ पे ओजोन गैस यानी O3 पाया जाता है, यानी ऑक्सीजन के इसमें तीन मॉलिक्यूल मिलते हैं। एक मॉलिक्यूल हट जाएगा तो ये O2 हो जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन हो जाएगा। The lowest layer of atmosphere, वायुमंडल का सबसे निचला लेयर जिसमें हम सांस लेते हैं, उसका क्या नाम है? मैंने अभी बताया। इसका आंसर कौन सा होगा आपका? Troposphere. How many categories Nobel Prize awards are awarded each year? तो कितने कैटेगरी में हर साल नोबेल प्राइज की पुरस्कार अलग अलग व्यक्ति को दिया जाता है, उसकी कितनी कैटेगरी, कौन कौन सा मतलब विषय होता है जिसमें नोबेल प्राइज दिया जा सकता है, कितने ऐसे विषय होते हैं? पांच, सात, चार, छह। बहुत ही सॉलिड सा स्टैटिक जीके वाला सवाल है। इसका आंसर होगा छह विषय ऐसे होते हैं, छह ऐसे कैटेगरी होते हैं जिसमें नोबेल प्राइज को अवार्ड किया जाता है। The highest peak in the Eastern Ghat, यानी कि हम पूर्वी घाट की अगर हम बात करें तो उसका सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी, ऊंची चोटी का नाम क्या है? ईस्टर्न घाट का ऊंची चोटी का नाम क्या है? कंचनजंगा, महेंद्रगिरी, जिंदगड़ा या फिर अनामुड़ी। कौन सा इसका आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा आपका जिंदगड़ा। क्या होगा आपका? जिंदगड़ा। Which physical quantity is measured in light year? तो कौन सी भौतिक आपका क्वांटिटी है जिसे हम लोग लाइट ईयर में मापते हैं? लाइट ईयर से ही माप सकते हैं, प्रकाश वर्ष से माप सकते हैं। स्पीड, डिस्टेंस, टाइम या ब्राइटनेस ऑफ स्टार, इसमें से किसको हम लाइट ईयर से मापते हैं? बहुत आसान है, डिस्टेंस को। एक ग्रह से दूसरे ग्रह की दूरी कितनी है, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है, एस्ट्रोनॉमिकल जो डिस्टेंस होता है ये ग्रहों के बीच, उपग्रहों के बीच, वो हम लोग नापने के लिए लाइट ईयर का इस्तेमाल करते हैं। अब कितने प्रकाश वर्ष दूर है।
Rain shadow areas of Western Ghat है। देखिए रेन शेडो एरिया, पश्चिमी घाट का जो रेन शेडो एरिया है वो है क्या है? रेन शेडो एरिया ये होता है कि जो जो वाटर वेपर को कैरी करते हुए जो ठंडी हवाएं होती है, जो चलती रहती है, वो सामने जब कोई बहुत बड़ा पर्वत आता है तो उससे इस तरह से टकरा के, यानी मैं अगर फिगर दिखाऊं, इसे ये पहाड़ होता है, जब यहाँ से हवाएं चलती है, ठीक है, तो ये हवाएं टकरा के ऐसे उठ के वापस इधर आ जाती है और यहीं पे बारिश करवा देती है। और ये वाला एरिया जो है वो रेन शेडो एरिया कहला जाता है, क्योंकि यहाँ पे बारिश नहीं हो पाती, ये रेन शेडो एरिया कहलाता है। तो पश्चिमी घाट का जो रेन शेडो एरिया है वो क्या है? Tropical wet and dry climate है, एरिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, ट्रॉपिकल सेमी एरिड स्टेप क्लाइमेट है। सही आंसर क्या होगा? एरिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। Waiting for a visa is an autobiographical work of which of the following leaders of India. Bharat का कौन से नेता है जिन्होंने अपनी आत्मजीवनी लिखी थी, किताब और उसका नाम था waiting for a visa, visa के लिए इंतजार। किसने लिखी थी? भगत सिंह, बिपिन चंद्र पाल, भीमराव रामजी अंबेडकर और लाला लाजपत राय। इतिहास के पन्नों से बहुत ही बढ़िया सवाल लेकर आया हूँ। कहता है कि वेटिंग फॉर अ वीजा इनमें से भारत का किस नेता ने लिखा था? बहुत ही शानदार सवाल है। इसका आंसर होगा भीमराव रामजी अंबेडकर, यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ये बताइए कि अल्कोहल, शराब जो होता है, इसका केमिकल फार्मूला क्या होता है? इसका केमिकल जो केमिस्ट्री है उसका केमिकल फार्मूला क्या होता है? कौन कौन से कंपोनेंट इसमें होते हैं? C six H six, C two H five O H, C H four, C H three, C double O H. तो अल्कोहल जो शराब जो मदिरा होती है उसका केमिकल फार्मूला क्या होता है? उसका केमिकल फार्मूला होता है C two H five N O H. ये आपका अल्कोहल का केमिकल फार्मूला है, ठीक है। तो ये थे काफी बेहतरीन West Bengal Public Service Commission के FOOD SI में आने वाले संभावित प्रश्न। वीडियो पसंद आया हो जरूर लाइक करें, लाइक बटन दबा दें। जब इतना देख ही रहे हैं तो सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं। अगर आपको लगता है कि यहाँ वीडियो जो क्वेश्चंस मिल रहे हैं काफी अच्छे हैं, प्रैक्टिस के लिए अच्छा है, तो कर दें। आगे आने वाले समय में पता नहीं कितने शानदार वीडियो आपको मिलने वाले होंगे। और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड है तो बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। अगले वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। मैथ्स की वीडियो जल्दी आने वाली है, क्योंकि मैथ्स और जीके दो पार्ट फॉर्म करते हैं आपका FOOD SI के लिए। मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.